हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। दो अंक और तीन अंक वाले ऑलरेडी हमने बहुत सारे क्वेश्चन प्रोवाइड किया है जो कि आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का एक प्लेलिस्ट बना हुआ है, जो बच्चे 2024 के लिए तैयारी कर रहे हैं तो उस प्लेलिस्ट को जरूर विजिट करें, आपको क्लियर हो जाएगा बच्चों। चलिए आज हम फिजिक्स में ऐसे प्रश्न यहाँ पर देखने वाले जो चार अंक और पाँच अंक में पूछे जाएगा, ठीक है। तो आप लोग सारे के सारे प्रश्नों को तैयार कर लेना और डिस्क्रिप्शन पे टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा बच्चों, वहाँ पे भी आप ज्वाइन कर लें। एग्जाम टाइम पे आपको बहुत कुछ चीज़ें टेलीग्राम में मिलने वाला है, इसलिए अभी से ज्वाइन कर लें। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न तो आप लोगों ने नोट कर लिया होगा, समविभव पृष्ठ किसे कहते हैं, इनके गुण, संधारित्र किसे कहते हैं, संधारित्र की धारिता को प्रभावित करने वाले कारक, गास का प्रमेय है। अगला बच्चों, किसी विद्युत द्विध्रुव के कारण अक्षीय स्थिति पर जो तीव्रता होती है, है ना, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता यानी अच्छी स्थिति के लिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, एक लंबी परिनालिका के लिए स्वप्रेरकत्व का व्यंजक। फिर बच्चों ये जो ट्रांसफार्मर से क्वेश्चन हर वर्ष पूछा जाता है, चाहे वो ट्रांसफार्मर का सिद्धांत पूछ ले, चाहे चित्र पूछ ले, चाहे उच्चाई और अपचाई ट्रांसफार्मर में अंतर पूछ ले, छोटे बड़े सब सभी प्रकार से क्वेश्चन इस ट्रांसफार्मर से पूछे जा सकते हैं। आगे देखिए यहाँ पर बोला गया दो पतले लेंसों के जिनका फोकस दूरी एफ, एफ वन और एफ टू है, संपर्क में रखे गए हैं। यदि इस प्रकार निर्मित संयुक्त लेंस की फोकस दूरी एफ हो तो सिद्ध कीजिए एक बटा एफ बराबर एक बटा एफ वन प्लस एक बटा एफ टू। ये उतना महत्वपूर्ण नहीं है, अभी बाकी जितने क्वेश्चन महत्वपूर्ण है बच्चों इसे आप तैयार ना करोगे तो भी चलेगा। अगला देखिए हाइगन की द्वितीयक तरंगिकाओं का सिद्धांत, कभी कभार ये क्वेश्चन पूछ देता है, ठीक है। ये देखिए काफी महत्वपूर्ण है। पीएन संधि डायोड का अग्रअभिनत समझाइए। पीएन संधि डायोड किसे कहते हैं? अग्रअभिनत, अग्र और पश्च दोनों को आपको पढ़ना है, ध्यान रखिएगा। पीएन संधि डायोड का अग्रअभिनत भी और पश्च अभिनत दोनों को समझना है, ठीक है। आगे देखिए बच्चों, पीएन संधि डायोड के लिए आपको ये दो दो अंक में पूछ दिया जाता है। अनवरत आवेश, अपक्षय परत, प्राचीर विभव किसे कहते हैं, या कि मान लीजिए चार अंक में ये तीनों टॉपिक दे देगा तो आपको लिखने को आ जाएगा, ठीक है। विद्युत क्षेत्र रेखाएं तीन नंबर में क्वेश्चन पूछा जाता है, कभी-कभी चार नंबर इनके गुण। अब ध्यान रखिएगा यदि चार अंक में आ जाएगा बच्चों तो विद्युत क्षेत्र रेखाओं की परिभाषा एक नंबर का, बाकी तीन नंबर में गुण, तो तीन गुण कम से कम आपको लिखना पड़ेगा, साथ में चित्र भी आपको बनाना पड़ेगा। एक समान विद्युत क्षेत्र में रखे विद्युत द्विध्रुव पर लगने वाले बलयुग्म आघूर्ण का व्यंजक, ठीक है। संधारित्र किसे कहते हैं? समांतर प्लेट संधारित्र। This is a very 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 important, ठीक है बच्चों। समांतर प्लेट संधारित्र का थ्योरम काफी महत्वपूर्ण है। आगे देखिए, विद्युत क्षेत्र में स्थित किसी बंद पृष्ठ के लिए गास नियम लिखिए। अब देखिए यहाँ पर विद्युत क्षेत्र के किसी बंद पृष्ठ के लिए गास का थ्योरम, वहां पर यहाँ पे केवल गास का नियम लिखने के लिए पूछा है, और जब सिद्ध करने के लिए पूछेगा तो वही गास थ्योरम, ठीक है।
स्वप्रेरकत्व किसे कहते हैं? किसी धारावाही कुंडली के लिए संचित ऊर्जा का व्यंजक। ये देखो, इस साल मैंने कराया है 2024 में, इसके पहले संचित ऊर्जा का व्यंजक नहीं कराया था, लेकिन इसको करा दिया हूं। एलसीआर परिपथ तो हर बच्चा तैयार कर लेता है, कोई दिक्कत ही नहीं है। बच्चों आप लोगों से सरल सूक्ष्मदर्शी ना बने, लेकिन इसके जगह संयुक्त सूक्ष्मदर्शी आपको पढ़ना ही पढ़ना। अभी बता रहा हूं, सरल सूक्ष्मदर्शी तो और सरल, लेकिन संयुक्त सूक्ष्मदर्शी बिल्कुल मिस नहीं करना है। दर्पण सूत्र एक बटा एफ बराबर एक बटा भी प्लस एक बटा यू, ये दर्पण सूत्र है। दिष्ट कारण किसे कहते हैं? पीएन संधि डायोड के लिए पूर्ण तरंग दिष्टकारी की क्रियाविधि। अब देखो ये पूर्ण तरंग दिष्टकारी और अर्ध तरंग दिष्टकारी दोनों पढ़ना बच्चों। मैं अभी जो क्वेश्चन बताते चलता हूं बिल्कुल आपको इधर उधर नहीं। अभी इसके पहले पीएन संधि डायोड का अग्र अभिनत बताया था, देखिए ये क्वेश्चन रिपीट हो गया, पश्च अभिनति दोनों चलता हूं, वही दोनों लिख दिया क्वेश्चन इधर उधर, लेकिन अग्र अभिनत पश्च अभिनत दोनों पढ़ के जाना है। विद्युत फ्लक्स किसे कहते हैं? सिद्ध कीजिए कि विद्युत क्षेत्र के समांतर पृष्ठ से गुजरने वाले विद्युत फ्लक्स का मान शून्य होता है। इसकी परिभाषा आप तैयार कर लेना, विमीय सूत्र मात्रा काफी है, इसे आगे नहीं पढ़ेंगे तो भी चलेगा। एक समान विद्युत क्षेत्र में विद्युत द्विध्रुव की स्थितिज ऊर्जा का व्यंजक। विद्युत द्विध्रुव से आप क्या समझते हैं? विद्युत द्विध्रुव के कारण निरक्षीय स्थिति, ये निरक्षीय स्थिति का व्यंजक है, ठीक है। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के लिए निरक्षीय स्थिति का व्यंजक। एक विद्युत द्विध्रुव के कारण अक्षीय स्थिति में किसी बिंदु पर विद्युत विभव का व्यंजक, ये विभव है। देखिए भाई, आपका चुंबकीय क्षेत्र में भी अच्छी निरक्षीय है, विभव में भी है, और आपके विद्युत क्षेत्र में सब में अच्छी निरक्षीय है, तो आपको पढ़ना है हर चीज में से, ठीक है। चलिए आगे देखिए बच्चों, अगला प्रश्न है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान किसी चालक क्षण के सिरों में प्रेरित विद्युत वाहक बल के लिए व्यंजक। देखो ये क्वेश्चन बहुत कम बच्चे पढ़ते हैं। डायनेमो क्या है? प्रत्यावर्ती धारा डायनेमो का सिद्धांत, चित्र और मुख्य भाग तथा कार्यविधि का वर्णन कीजिए। अब मैंने इसके पहले आपको बताया था सरल सूक्ष्मदर्शी, सरल के साथ साथ संयुक्त सूक्ष्मदर्शी, किसी भी दम पे आपको संयुक्त सूक्ष्मदर्शी तैयार करना है। लेंस निर्माता सूत्र काफी महत्वपूर्ण है। चालक विद्युत रोधी अर्धचालक में अंतर, ये आप, आप ग्यारहवीं क्लास में भी पढ़े बच्चों, इसलिए ऐसे प्रश्न तो आपको तैयार करना ही है। पीएन संधि डायोड का अर्ध तरंग दिष्टकारी रूप, देखो जरा, उधर पूर्ण तरंग दिष्टकारी रूप मिला, यहाँ पर अर्ध तरंग दिष्टकारी रूप। तो ऐसे प्रश्नों को नहीं छोड़ना जिसको मैं अच्छे तरीके से हिंट कर देता हूं। यहाँ पर देखिए बच्चों, किसी बिंदु आवेश के कारण किसी बिंदु पर विभव के लिए व्यंजक काफी महत्वपूर्ण है। गोलीय चालक, यहाँ पर किसी गोलीय चालक की धारिता के लिए व्यंजक, यहाँ पर गोलीय चालक की धारिता लिख लेना, ठीक है, गोली चालक की धारिता बच्चों, ठीक है, गोली चालक की धारिता के लिए व्यंजक काफी महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा। किसी विद्युत द्विध्रुव के कारण निरक्षीय स्थिति पर किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के लिए व्यंजक। मैंने कहा ना अच्छी निरक्षीय, चाहे वो आपका विद्युत क्षेत्र हो, चाहे आपका विद्युत विभव हो, चाहे आपका चुंबकीय क्षेत्र के लिए हो, सभी के लिए तैयार करना है।
समांतर प्लेट की धारिता के लिए व्यंजक स्थापित कीजिए, ये सबको पता है, लेकिन कब? जब बीच में आंशिक रूप से परावैद्युत माध्यम हो, मतलब समांतर प्लेट के बीच आंशिक रूप से परावैद्युत माध्यम रख देने पर कितना थ्योरम आता है, धारिता निकल कर आती है। अन्योन्य प्रेरण किसे कहते हैं? दो लंबी परिनालिकाओं के बीच अन्योन्य प्रेरण का व्यंजक। अन्योन्य प्रेरण आपने पढ़ा होगा। आगे देखिए बच्चों, जब हमारे एक प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में संधारित्र जुड़ा हो, केवल और केवल संधारित्र, तब क्या होगा, है ना। आलेख बनाना है, धारा कलांतर धारी प्रतिघात बनाना है। प्रिज्म के पदार्थ के वर्तनांक का व्यंजक, उत्तल लेंस के लिए आपका लेंस सूत्र, ये देखो वन अपान एफ बराबर one upon V minus one upon U, कभी कभी आ जाता, सिद्ध कीजिए। अर्धचालक क्या है, पी प्रकार के अर्धचालक और एन प्रकार के अर्धचालक को समझाइए। बाकी आप डायोड ना पढ़ना तो भी चलेगा, लेकिन यहाँ तक आप लोगों को पढ़ना, ठीक है। कुछ प्रश्न बच्चों छोड़ भी दोगे तो चलेगा, लेकिन जो मैंने कहा महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो ऐसे प्रश्नों को आपको छोड़ना नहीं है। हालांकि मैं होमवर्क के रूप में आपको ऐसा दिया करूंगा दस प्रश्न, दस प्रश्न फिजिक्स के ऐसे प्रश्न रहेंगे जो रामबाण साबित, उसमें से एक दो क्वेश्चन देखने को मिलेगा ही। तो आगामी समय में ऐसे भी रणनीति आपके लिए ला रहा हूं, लेकिन फिलहाल अभी सारा चीज यहाँ पर बच्चों आप लोगों के लिए प्रोवाइड किया जा रहा है। तो इसके पहले जो भी वीडियो बने हो प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके है ना बेल आइकन प्रेस कर लें। और बस आप लोगों का एक छोटा सा लाइक या शेयर हमें मोटिवेशन का काम करता बच्चों, तो प्लीज़ गुरु दक्षिणा के रूप में लाइक करके शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ। ऐसे वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।